दोस्तों नमस्कार, मैं संजीव भार्गव, वर्कशॉप कैलकुलेशन और इंजीनियरिंग ड्राइंग अनुदेशक। इस समय मैं राजस्थान की गवर्नमेंट आईटीआई अलवर में पदस्थापित हूँ। आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ वो प्रतिशत से रिलेटेड है। इससे पहले मैं प्रतिशत से रिलेटेड चार वीडियो डाल चुका हूँ। इस पांचवें वीडियो के अंदर मैं आपको छोटे छोटे क्वेश्चन सॉल्व करके बताऊंगा कि जो आपको जो हमारे एनसीवीटी के अंदर पेपर आता है MCQ multi choice question ABCD वाले, उसके अंदर आपको हेल्प करेगा, क्योंकि यहाँ पे छोटे सवाल को किस तरह से सॉल्व किया जाएगा ये आपको समझाने का प्रयास करूंगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। इसके अंदर पहला सवाल है, सत्य या असत्य बताइए, 25 का चार प्रतिशत एक के बराबर होता है कि नहीं। तो यहाँ ये मैंने क्वेश्चन सॉल्व कर रखे हैं जिससे कि मेरा वीडियो छोटा हो। तो 25 का चार प्रतिशत करने के लिए हम 25 का का मतलब गुणा होता है, चार प्रतिशत का मतलब चार बटे सौ। तो यहाँ 25 गुणा चार बटे सौ करेंगे तो 25 को चार सौ से काट देंगे चार बार, तो चार को चार से काटेंगे तो एक आएगा। तो इसका मतलब हमारा एक उत्तर सही है। उसके बाद हमारा दूसरा है रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। उसमें पहला है एक बटे छः को यदि प्रतिशत में दर्शाया जाए तो खाली स्थान के बराबर होगा, यानी कि एक बटे छः का प्रतिशत में मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पे एक बटे छः का प्रतिशत निकालना है, तो एक बटे छः को सौ से गुणा करेंगे, जब सौ में छः का भाग देंगे तो ये सोलह पॉइंट छः छः के बराबर आएगा। इसका मतलब हमारा उत्तर यहाँ पे सोलह पॉइंट छः छः हो जाएगा। तीसरा जो सवाल, दूसरा जो सवाल है इसके अंदर है पिचहत्तर रुपये कीमत का दस प्रतिशत कम, यानी कि पिचहत्तर रुपये अगर हंड्रेड परसेंट है तो दस परसेंट यानी कि नाइन्टी परसेंट क्या होगा, यानी कि पिचहत्तर का नब्बे परसेंट क्या होगा। तो उसके अंदर इसको इस तरह से सॉल्व किया जा सकता है कि पिचहत्तर रुपये की कीमत का दस प्रतिशत कम बराबर पिचहत्तर गुणा नब्बे बटे सौ। तो जब इसको काटेंगे तो ये आएगा सड़सठ पॉइंट पाँच रुपया। अगला सवाल है हमारा, खाली स्थान प्रतिशत तीन बटे आठ के समान होता है, यानी कि प्रतिशत का वह कौन सा मान है जो तीन बटे आठ के बराबर होगा। तो इसके अंदर हम तीन बटे आठ को सौ से गुणा करेंगे। तीन बटे आठ को जब सौ से गुणा करेंगे तो आठ हमारा चार दो से चार से दो बार कट जाएगा और सौ हमारा चार से पच्चीस बार कट जाएगा, तो ये पच्चीस तीन पिचहत्तर हो जाएगा। पिचहत्तर बटे दो बराबर सैंतीस पॉइंट पाँच उत्तर हमारा हो जाएगा। इसके बाद है पैंतालीस का खाली स्थान कितना प्रतिशत पाँच होता है, पैंतालीस का कितना प्रतिशत पाँच होता है। तो यहाँ पर हमारा जो सूत्र है वो x का y प्रतिशत बराबर z होता है। इसके अंदर इस तरह से सॉल्व करेंगे इसको, पैंतालीस का खाली स्थान कितना प्रतिशत पाँच होता है, उस कंडीशन में पैंतालीस का y प्रतिशत पाँच होगा, यानी कि ये x है, ये y है और ये z है। तो हमको y की वैल्यू निकालनी है, प्रतिशत होने की वजह से इसको हम y बटे सौ लिखेंगे। तो यहाँ हो जाएगा पैंतालीस गुणा y बटे सौ बराबर पाँच। Y का मान निकालने के लिए पाँच को सौ से सौ को पाँच से गुणा करेंगे, बटे में पैंतालीस का भाग देंगे, पाँच से ये पैंतालीस नौ बार कट जाएगा, तो सौ में जब नौ का भाग देंगे तो ये आएगा ग्यारह पॉइंट ग्यारह प्रतिशत, यानी कि पैंतालीस का ग्यारह पॉइंट ग्यारह प्रतिशत हमारा पाँच के बराबर होगा। तो इसको हम सॉल्व भी कर सकते हैं। अगला सवाल है हमारा 550 का 16 प्रतिशत खाली स्थान होता है। 550 का का मतलब गुणा हो जाएगा, 16 प्रतिशत का मतलब होगा सोलह बटे सौ। तो हम इसको इस तरह से सॉल्व करेंगे। 550 का 16 परसेंट खालिस्तान होता है, 550 गुणा सोलह बटे सौ, प्रतिशत का मतलब बटे सौ, तो ये सोलह बटे सौ हो गया। उस कंडीशन में एक जीरो से एक जीरो कट गई, पाँच से इसको दस को काटेंगे दो बार, पाँच से ये कटेगा ग्यारह बार, दो से सोलह को काटेंगे आठ बार, तो ग्यारह आठ अट्ठासी, यानी कि पाँच सौ पचास का सोलह परसेंट हमारा अट्ठासी के बराबर होगा। इसके बाद अगला सवाल है हमारा सात बटे आठ को जब प्रतिशत में दर्शाएंगे तो उसकी वैल्यू क्या होगी। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे कि सात बटे आठ को सौ से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा सात सौ, सात सौ बटे आठ, सात सौ में जब आठ का भाग देंगे तो ये होगा सत्तासी पॉइंट पाँच प्रतिशत। इसके बाद है हमारा का सत्ताईस प्रतिशत क्या होगा, तो यहाँ पे भी नौ हज़ार आठ सौ चौवन को हम सत्ताईस नौ हज़ार आठ सौ चौवन का सत्ताईस प्रतिशत बराबर होगा नौ हज़ार आठ सौ चौवन गुणा सत्ताईस बटे सौ।
नौ हज़ार आठ सौ चौवन नौ हज़ार आठ सौ चौवन।
तो इसको जब मल्टीप्लाई करके जब सौ से भाग देंगे तो ये आएगा दो हज़ार छः सौ साठ पॉइंट पाँच आठ उत्तर। दो सौ पचास का उन्नीस परसेंट होगा, दो सौ पचास गुणा उन्नीस बटे सौ, पच्चीस से चार बार कट गया सौ और पच्चीस से दस बार कट गया, तो दस गुणा उन्नीस बराबर एक सौ नब्बे बटे चार, एक सौ नब्बे में जब चार का भाग देंगे तो ये सैंतालीस पॉइंट पाँच उत्तर आ जाएगा। इसके बाद हमारे हैं बहुविकल्पीय प्रश्न। तो इसके अंदर पहला सवाल है एक बटे पच्चीस को प्रतिशत में परिवर्तित कीजिए। एक बटे पच्चीस को प्रतिशत में बदलने के लिए हम सौ से गुणा करेंगे, उस कंडीशन में ये सौ चार बार कट जाएगा तो ये हो जाएगा चार प्रतिशत। तो एक बटे पच्चीस की जो प्रतिशत की मात्रा है वो चार परसेंट के बराबर हो जाएगी। उसके बाद एक सवाल है दो सौ चालीस का दो पॉइंट पाँच प्रतिशत बराबर है x प्लस डेढ़ सौ का तीन पॉइंट दो प्रतिशत और x का मान निकालना है। तो यहाँ पे दो सौ चालीस को ढाई परसेंट निकालेंगे तो ये इस तरह से सॉल्व होगा। दो सौ चालीस का ये ढाई परसेंट मैंने यहाँ पे पच्चीस लिख दिया था, इसको मैंने इसलिए दोबारा कर किया, यहाँ पे पच्चीस की जगह ढाई आएगा तो दो सौ चालीस का ढाई परसेंट यानी कि ढाई बटे सौ आएगा। अब ये दशमलव हटाने पर एक जीरो नीचे चली जाएगी।
पच्चीस उसके बाद।
हम एक हज़ार से काटेंगे चालीस बार और चालीस का जीरो यहाँ से चालीस को जब दो सौ चालीस करेंगे छः आएगा, ये हो जाएगा हमारा छः बराबर एक्स प्लस और ये हमारा वैल्यू आएगी डेढ़ सौ की, डेढ़ सौ का तीन पॉइंट दो है तो उसको हम इसको जब तीन पॉइंट दो का पॉइंट हटाएंगे तो ये एक हज़ार नीचे हो जाएगा। यहाँ पे जीरो काटेंगे तो ये सौ हो जाएगा और ये पंद्रह बचेगा। पाँच से काटेंगे तीन बार, पाँच से काटेंगे बीस बार, तो ये हमारा बत्तीस तीन छियानवे, छियानवे में बीस का भाग देंगे तो ये फिर दो से काटा अड़तालीस, दो से काटा दस, अड़तालीस को दो से काटा पच्चीस और दो से काटा पाँच, चौबीस में पाँच का भाग देंगे चार पॉइंट आठ आएगा। तो यहाँ पर ये छः प्लस छः बराबर एक्स प्लस चार पॉइंट आठ, ये आएगा हमारा छः बराबर एक्स प्लस चार पॉइंट आठ। चार पॉइंट आठ को जब इधर शिफ्ट करेंगे या इसको इधर शिफ्ट करेंगे तो ये संख्या हमारी माइनस हो जाएगी। ये एक्स बराबर छः माइनस चार बटे आठ, आठ, चार पॉइंट आठ बराबर वन पॉइंट टू उत्तर हमारा हो जाएगा। तो इस तरह से इसको पहले इसको सॉल्व करेंगे, फिर इसको सॉल्व करेंगे, फिर हम जो संख्या आएगी उसको सॉल्व करके इसकी वैल्यू निकाल लेंगे।
अगला जो सवाल है हमारा वो है छः सौ छियासठ का बावन परसेंट प्लस एक्स बराबर पाँच सौ, तो एक्स की वैल्यू निकालें तो पहले छः सौ छियासठ का बावन परसेंट निकालेंगे उसको, तो यहाँ हम छः सौ छियासठ का बावन परसेंट प्लस एक्स बराबर पाँच सौ, छः सौ साठ छियासठ गुणा बावन बटे सौ प्लस एक्स बराबर पाँच सौ। अब ये इसको अपन पॉइंट फाइव टू लिख सकते हैं, बावन को बावन बटे सौ बराबर पॉइंट फाइव टू होगा। इसको जब इससे गुणा करेंगे तो तीन सौ छियालीस पॉइंट बत्तीस आएगा, ये हमारे एक्स के अंदर जुड़ेगा और ये पाँच सौ के बराबर हो जाएगा। तो एक्स की वैल्यू निकालने के लिए इसको हम इधर ले जाएंगे जो माइनस में हो जाएगी, तो पाँच सौ में से तीन सौ छियालीस पॉइंट बत्तीस घटाएंगे तो ये आएगा हमारा एक सौ तिरपन पॉइंट अड़तालीस उत्तर। अगला सवाल है हमारा एक सौ चौदह सौ बहत्तर का पच्चीस परसेंट बराबर दो हज़ार दो हज़ार पाँच सौ का एक्स परसेंट, तो एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो इसमें भी हम दोनों साइड कैलकुलेशन करेंगे। एक सौ चौदह सौ बहत्तर का पच्चीस परसेंट बराबर दो हज़ार पाँच सौ का एक्स परसेंट, उस कंडीशन में हम पच्चीस को पच्चीस परसेंट को पच्चीस बटे सौ लिखेंगे, पच्चीस से सौ चार बार कट जाएगा, चार से चौदह सौ बहत्तर को तीन सौ अड़सठ बार काटेंगे और यहाँ पे पच्चीस का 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 मतलब गुणा एक्स परसेंट मतलब एक्स बटे सौ हो जाएगा, तो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस एक्स, तो ये हो गया तीन सौ अड़सठ और ये हो गया पच्चीस एक्स। अब एक्स की वैल्यू निकालने के लिए तीन सौ अड़सठ में पच्चीस का भाग देंगे जो चौदह पॉइंट बहत्तर के बराबर आ जाएगा। ए की आय बी की आय का डेढ़ सौ प्रतिशत है और सी की आय ए की आय का एक सौ बीस प्रतिशत है। ए बी सी की कुल आय छियासी हजार रुपये, तो सी की आय निकालें तो यहाँ पे ए की आय बी की आय का डेढ़ सौ परसेंट होने की वजह से अगर बी की आय हम एक्स मान लें तो ए की आय हमारी ए ए की आय हमारी एक्स गुणा डेढ़ सौ परसेंट हो जाएगी। उस कंडीशन में सी हमारी सी की जो आय हमारी वो हमारे ए की आय जो हमारी एक्स का डेढ़ सौ परसेंट उसका भी एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा। तो हम इसको इस तरह से सॉल्व करेंगे। प्रश्न अनुसार माना कि बी की आय एक्स मानने पर अतः ए की आय जो है बी की डेढ़ सौ परसेंट होगी, इसलिए एक्स इंटू डेढ़ सौ बटे सौ, इसको हम डेढ़ सौ में सौ का भाग देंगे तो वन पॉइंट फाइव एक्स आ जाएगा। अतः सी की जो आय होगी वो ए की एक सौ बीस परसेंट है, तो ये हो जाएगी एक सौ वन पॉइंट फाइव एक्स गुणा एक सौ बीस बटे सौ, तो ये एक सौ पाँच को हमको वन पॉइंट टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा जो कि वन पॉइंट एट के बराबर होगा। अब ये हमारे जो तीनों की आय है वो एक पॉइंट पाँच x plus x plus one point eight x होगा, जो कि हमारे चार पॉइंट तीन एक्स के बराबर है, जो कि हमारे छियासी हज़ार के बराबर है। उस कंडीशन में एक्स की वैल्यू निकालने के लिए इस छियालीस हज़ार में फोर पॉइंट तीन का भाग देंगे तो ये आ जाएगा बीस हज़ार। उस कंडीशन में सी की आय हम निकालेंगे जो कि वन पॉइंट एट एक्स है, एक्स की वैल्यू बीस हज़ार रखेंगे तो वन पॉइंट एट से गुणा करने पर ये छत्तीस हज़ार आएगी। इसी प्रकार एक्स की आय हमारी एक्स, ए की आय हमारी एक्स है तो वो हमारी बीस हज़ार हो जाएगी और बी की आय हमारे वन पॉइंट फाइव एक्स थी तो बीस हज़ार से डेढ़ को गुणा करेंगे तो ये तीस हज़ार हो जाएगी। अब जांच करने के लिए हमारी ये तीनों जो वैल्यू आई हैं छत्तीस हज़ार, बीस हज़ार और तीस हज़ार, इसकी वैल्यू हमारी छियासी हज़ार के बराबर होनी चाहिए। तो उत्तर की जांच के लिए, उत्तर की जांच के लिए एबीसी की कुल आय हमारे बीस हज़ार प्लस तीस हज़ार प्लस छत्तीस हज़ार बराबर छियासी हज़ार ये आ रही है, जो कि हमारा सवाल के हिसाब से बिल्कुल।
अगला सवाल हमारा एकदम सही है।
दो उम्मीदवारों के बीच चुनाव में एक को वह कुल वैध की मतों में बहत्तर प्रतिशत मत मिले, कुल मतों में से पच्चीस प्रतिशत अवैध हैं, कुल मत हमारे बयासी सौ हैं। दूसरे व्यक्ति को प्राप्त वैध मतों की संख्या क्या होगी, ये हमको निकालना है। तो यहाँ पे कुल मत हमारे बयासी सौ, पच्चीस परसेंट उसमें अवैध हैं, इसलिए वैध मत हमारे पत्र होंगे पिचहत्तर परसेंट, तो बयासी सौ के पिचहत्तर परसेंट हमारे हुए छः हज़ार एक सौ पचास वैध मत के होंगे। माना ए व बी में से ए को वैध मतों का बहत्तर परसेंट प्राप्त होता है, इसलिए ए को मत मिलेंगे इकसठ सौ पचास के बहत्तर परसेंट बराबर बहत्तर गुणा सौ गुणा इकसठ सौ पचास बराबर चवालीस सौ अट्ठासी, चवालीस सौ अट्ठाईस। अतः बी को मत मिलेंगे। पहली कंडीशन में हम अट्ठाईस को अट्ठाईस परसेंट को इकसठ सौ पचास से गुणा करेंगे तो सत्रह सौ बाईस आएंगे, और दूसरे कंडीशन में हम जो हमारे वैध मत थे इकसठ सौ पचास, उसमें से जब चवालीस सौ अट्ठाईस को घटाएंगे तो ये सत्ताईस सौ बाईस इस तरह से भी आ जाएंगे। तो इसको हम दो तरह से सॉल्व कर सकते हैं। एक संख्या के तीन बटे चार के पंद्रह प्रतिशत का चालीस प्रतिशत एक सौ तिरपन है, यह संख्या बताइए।
अगला सवाल हमारा है।
तो देखें इसमें एक संख्या के तीन बटे चार के पंद्रह प्रतिशत का चालीस प्रतिशत एक सौ तिरपन है, माना वह संख्या हमारी x है। अब प्रश्नानुसार x का तीन बटे चार का पंद्रह प्रतिशत का चालीस प्रतिशत, यानी कि तीनों एक साथ आ गए और का के साथ आएंगे, यानी कि x का गुणा तीन बटे चार से होगा, फिर गुणा पंद्रह प्रतिशत यानी कि पंद्रह बटे सौ होगा, फिर हमारा गुणा चालीस बटे सौ होगा। तो जब इसको हम काटेंगे यहाँ पे एक जीरो से एक जीरो कट गया, चार से चार कट गया, दस पाँच से दो बार कट गया, तीन बार कट गया, ये पंद्रह, तो ऊपर नौ नीचे बच गया हमारा सौ गुणा दो सौ बराबर एक सौ तिरपन।
ऊपर बच गया नौ, हमारे बच गया नौ।
उस कंडीशन में हम x की वैल्यू निकालने के लिए एक सौ तिरपन में दो सौ गुणा करके नौ का भाग देंगे, तो ये हमारा सत्रह इंटू दो सौ और ये हमारा नौ से एक सौ तिरपन कट जाएगा सत्रह बार, तो सत्रह को दो सौ से गुणा करेंगे तो ये चौंतीस सौ उत्तर हमारा आ जाएगा। इस वीडियो का लास्ट सवाल, क्योंकि वीडियो हमारा काफ़ी बड़ा हो चुका है। एक संख्या के नवासी परसेंट और तिहत्तर परसेंट के बीच चार सौ अड़तालीस का अंतर है, इस संख्या का उनचास ज्ञात कीजिए। यानी कि हमारी कोई भी एक संख्या है उसका नवासी परसेंट की जो वैल्यू है और जो तिहत्तर परसेंट की वैल्यू है उन दोनों का अंतर जो है चार सौ अड़तालीस के बराबर है, इसलिए जो भी संख्या आएगी उसका उनचास परसेंट की वैल्यू हमको निकालनी है। तो यहाँ पे हम इसको इस तरह से सॉल्व करेंगे।
एक संख्या के नवासी और तिहत्तर परसेंट के बीच में चार सौ अड़तालीस का अंतर है। इस संख्या का उनचास परसेंट क्या है? प्रश्न अनुसार दोनों संख्याओं का अंतर हमारा नवासी माइनस तिहत्तर बराबर सोलह प्रतिशत के बराबर है। माना संख्या हमारी x है तो दोनों संख्याओं के अंतर जो हमारा चार सौ अड़तालीस के बराबर हो जाएगा सोलह परसेंट। तो x का सोलह परसेंट बराबर चार सौ अड़तालीस। अब इसको हम x का सोलह बटे सौ लिख सकते हैं, x की गुणा सोलह बटे सौ, x की वैल्यू निकालने के लिए चार सौ अड़तालीस में सौ का गुणा करके और सोलह का भाग देंगे तो ये हमारी अट्ठासी अट्ठाईस सौ वैल्यू आ जाएगी। उस कंडीशन में हम उस संख्या का उनचास परसेंट निकालने के लिए अट्ठाईस सौ का उनचास परसेंट निकालेंगे तो यहाँ जीरो से जीरो कट जाएगा, अट्ठाईस को उनचास से गुणा करेंगे तो तेरह सौ बहत्तर हमारा उत्तर आ जाएगा। तो तो ये आज का वीडियो इतना ही, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी काफ़ी बड़ा हो चुका है, ज़्यादा बड़ा वीडियो करने से कोई फ़ायदा नहीं है। आगे के जो सवाल है मैं फिर अगले वीडियो में बनाऊंगा। आज के लिए मैं इतना ही। अगर आपको मेरा पढ़ाने का और समझाने का तरीका अच्छा लगता है तो आप मेरे इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो आप इसके अंदर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करके ऑल वाले उस पर क्लिक करें घंटी पर, जिससे कि आपको आने वाले और वीडियोज़ मिलेंगे जिसमें आईटीआई से रिलेटेड आपकी वर्कशॉप कैलकुलेशन और इंजीनियरिंग ड्राइंग के बहुत सारे वीडियो आपको देखने को मिलेंगे, जिससे कि आपका कोर्स भी पूरा हो जाएगा और आपको समझ करके पास होना भी आसान हो जाएगा। तो आज के लिए इतने इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।